अहिंसा एवं करुणा के अवतार श्रमण भगवान महावीर के पावन पुनीत चरणों में सादर कोटि कोटि वंदन अभिनंदन। ध्यान योगी युग प्रधानाचार्य पूज्य श्री शिव मुनि जी महाराज साहब, संघ गौरव उपप्रवर्तक परम सेवा भावी पूज्य गुरुदेव श्री प्रेम सुख जी महाराज के पावन पुनीत चरणों में सादर कोटि कोटि वंदन अभिनंदन। आदरणीय मुनिवृंद, उपस्थित धर्म प्रेमी बंधुओं, माताओं एवं बहनों, वर्ष दो हज़ार बीस के पर्युषण पर्वों का आज से शुभारंभ पूरे देश और दुनिया में होने जा रहा है। जहां जहां पर श्रमण संस्कृति के अनुयायी निवास करते हैं, उनकी आस्था है, उनकी श्रद्धा है, उनका विश्वास है कि भगवान की वाणी श्री अंतकृत दशांग सूत्र की हम वाचना सुने। कोरोना काल के अंदर हर साल की भांति रूटीन तो नहीं बन पाया, फिर भी अनेक माध्यमों और साधनों के द्वारा लोगों की पूर्ति हो रही है। प्रत्यक्ष संत साध्वियों के सामने जाकर के सुनने वाले तो लगभग इस वर्ष ना के बराबर हैं। लाइव, ऑनलाइन, जूम ऐप आदि आदि अनेक तरीकों से लोगों तक भगवान की वाणी पहुंचाने का संघों ने प्रबंध किया है और लोग अपने अपने स्थानों पर बैठ कर के भगवान की वाणी को श्रद्धापूर्वक तरीके से श्रवण कर रहे हैं। यहाँ बीड़ संघ के तत्वावधान में जो हमारा चातुर्मास चल रहा है, मैंने पहले भी कहा था कि हमारे वाणी विभूषण श्री ऋषि मुनि जी महाराज मुख्य रूप से अंतकृत दशांग सूत्र की आपको वाचना सुनाएंगे। आज के पहले दिवस पर मूल पाठ, व्याख्या और अंतकृत दशांग सूत्र, इन चार शब्दों का उन्होंने सुंदर विवेचन, अर्थ आपको बतलाया है, नगरी के स्वरूप को बतलाया है, पर्युषण की महत्ता को आपको बतलाया है। पर्युषण पर्व हमारे आपके सभी के जीवन में बड़े ही धर्म दृष्टि से महत्वपूर्ण है और पर्युषण शब्द का एक शब्द मिलता है पर्युपासना। पर्युपासना का अभिप्राय है कि आत्मा के समीप बैठना।
हम ज़्यादातर दुनियादारी वाले लोग बाहर घूमते हैं, बाहर की गतिविधियों में रुचि लेते हैं, अंतर आत्मा का चिंतन नहीं करते, अपनी आत्मा के नज़दीक जाके बैठने की कोशिश नहीं करते। जो लोग ध्यान साधना के अभ्यासी हैं, ध्यान साधना करते हैं, वो अपनी साधना के द्वारा जरूर आत्मा के निकट पहुंचने का प्रयास पुरुषार्थ किया करते हैं। या जिनको आध्यात्मिक रुचि है वो आत्मा के निकट आते हैं। जब जब साधक आत्मा अपनी आत्मा के समीप नज़दीक निकट आकर के बैठता है, आत्म दर्शन करता है, आत्म स्वरूप का चिंतन करता है, तो संसार के राग द्वेष से अपने आप को जुदा करता है। संसार में रह कर के संसार की क्रियाएं तो करेगा, लेकिन उनमें आसक्त नहीं होगा, बंधेगा नहीं। उसका ध्येय, उसका लक्ष्य आत्मा बन जाता है और आत्मा के नज़दीक आकर के वह जो है अपनी धर्म आराधना करता है, कर्मों की निर्जरा करता है, कर्मों को खपाता है, आत्मा को हल्का बनाता है। तो इस प्रकार ये पर्युषणों का जो अर्थ है वो है ऐसी साधना, ऐसा अभ्यास, ऐसी प्रेरणा जो हमें आत्मा के निकट पहुंचने की बात कहे, आत्मा के निकट जाकर के उपस्थित होने की बात कहे। ऐसा नहीं कि आत्मा नाम का कोई तत्व है वहां जाके पलोथी मार के बैठ गए, ऐसा नहीं है। भाव ये है कि हम संसार से दृष्टि हटा करके आत्मोन्मुखी बन जाएं, आत्मा की तरफ हमारा ध्यान लगे, चैतन्य की तरफ हमारा आकर्षण बढ़े। और आत्मा के दो ग्रेड कहो, दो रूप कहो, दो प्रकार कहो देखने में आते हैं, बहिर् आत्मा और अंतरात्मा। बहिर् आत्मा और अंतरात्मा। आप और हम सर्वे करने निकलें तो दुनिया में बहु बहुमत मिलेगा बहिर् आत्मा वालों का, जो बाहर की दुनिया में घूमते हैं, बाहर की दुनिया में आनंद महसूस करते हैं, बाहर की दुनिया में दुखी होते रहते हैं और झींकते रहते हैं, लेकिन फिर भी बाहर की दुनिया में ही घूमते हैं। उनको लगता है कि बाहर की दुनिया में वास्तविक सुख है, लेकिन वास्तविक सुख कहाँ है? वास्तविक सुख है अंतर आत्मा की ओर आने में। अंतर आत्मा की ओर जब हम आते हैं, स्वयं अपनी आत्मा की ओर लौटते हैं, तो वो हमें एक शाश्वत सुख, परम आनंद, एक दिव्य आनंद की अनुभूति हमारे को करवाते हैं।
हमारे श्रमण संघ के वर्तमान आचार्य पूज्य श्री शिव मुनि जी महाराज, उनकी किताब है ध्यान के विषय में। जब उसका विमोचन हुआ तो संयोग से मैं मंच पर था। विमोचन हुआ, घोषणा हुई, मेरे हाथ में किताब दी, मैंने उसका नाम पढ़ा। किताब का नाम था आघर लोट चलें। आघर लोट चलें यानी हे आत्मा, तुम बाहर भटक रहे हो, तुम अंदर की ओर चलो, अपने अंतर्मुखी हो जाओ। अपना घर क्या है? आत्मा। तो हम अपने बाहर की गतिविधियों को समेट करके आत्मा में प्रवेश करें, अंतर आत्माभिमुख बन जाएं, तो ये जो है पर्युषण पर्व हमारे को पावन प्रेरणा प्रदान करते हैं। पर्युषण की एक परिभाषा और है, परिसमन्तात उशन्ते दह्यते पाप कर्माणि यस्मिन तत्पर्युषणम। अर्थात इसका भाव है सभी पाप कर्मों को जो जला डालता है वह पर्युषण है। जो सभी पाप कर्मों को जला डालता है वो पर्युषण है। आप कहोगे कि हम तो हर साल मनाते हैं, हमारे तो अभी तक कुछ ऐसा पाप कर्म जले नहीं है। बाहर की दुनिया में रहने वाले व्यक्ति के नहीं जलेंगे। हम अध्यात्म की ओर बढ़ें, इन पर्युषणों के पावन दिव्य शिक्षा संदेश को आत्मसात करें, उसका आचरण करें, उस मार्ग पर लगातार पुरुषार्थ करते रहें, तो निश्चित तौर पर कर्मों की निर्जरा होगी। और जब कर्मों की निर्जरा होगी, कर्म समाप्त होंगे, तो देर सबे निर्वाण और मुक्ति की प्राप्ति भी होगी। अंतकृत दशांग सूत्र के अंदर आप जो आने वाले दिनों में लगातार सुनेंगे कि शास्त्र के अंदर उन नब्बे महान साधक आत्माओं का वर्णन आपको सुनने को मिलेगा, जिन्होंने अपने कदम धर्म अध्यात्म की ओर बढ़ाए, साधना की, ध्यान किया, तप किया, सहनशीलता को जीवन में बना करके रखा और अपने आध्यात्मिक पुरुषार्थ के द्वारा कर्मों की निर्जरा करी और कर्मों की निर्जरा करके परम पद निर्वाण मुक्ति की, मोक्ष की प्राप्ति उन्होंने करी। तो मोक्ष की प्राप्ति के पहले क्या करना है? कर्मों को खपाना है, कर्मों को जला के नष्ट करना है। और जला के नष्ट करने का मतलब क्या है? निर्जरा करनी है। और निर्जरा कब होगी? जब धर्म के रास्ते पर चलेंगे। तो पर्युषण पर्व हमें प्रेरणा देते हैं कि सभी प्रकार के पाप कर्मों को जो जला डालने की शिक्षा प्रेरणा संदेश देता है वो है पर्युषण। पर्युषणों को हमारे यहाँ के आचार्य, ज्ञानी, विद्वान, लेखक, चिंतक सब कहते हैं भी ये पर्व राज है, पर्वों का राजा है, पर्वों में श्रेष्ठ है। क्योंकि आप जानते हैं कि दुनिया में पर्वों के दो वर्ग हैं, दो रूप हैं, दो प्रकार हैं, लौकिक पर्व और अलौकिक पर्व। लौकिक पर्व उनको कहते हैं जो लौकिक हैं, संसारिक हैं, जिन पर्वों के मनाने में संसार दृष्टि रहती है कि भी फला पर्व आ रहा है, इसकी पूजा करने से घर में सुख शांति रहती है, फला की पूजा करने से घर के बच्चे स्वस्थ रहते हैं, फला की पूजा करने से पति का स्वास्थ्य और लंबी उम्र प्राप्त होती है, और ऐसा करने से घर में लक्ष्मी जी आएगी, पैसा आएगा, आदि आदि अनेक प्रकार की संसारिक दृष्टियां जिनमें भय भी समा समाया हुआ होता है। कुछ लौकिक कामनाएं होती हैं जिनमें खाना पीना, घूमना, अच्छी ड्रेस पहनना, सजावट करना, बनावट करना, अनेक तरह के लौकिक पर्व हैं। आप देखते हैं हमारे देश में सभी वर्गों के लोग मनाते हैं भी अब दीपावली आ रही है, अब होली आ रही है, अब दशहरा आ रहा है, अब रक्षाबंधन आ रहा है, अब फला फला महापुरुषों की जन्म जयंतियां आ रही हैं, इसमें ये खा लो, यहाँ घूम लो, वहाँ होके आ जाओ। अनेक तरह की प्रक्रियाएं लौकिक पर्वों के साथ जुड़ी हुई हैं। भारतवर्ष बड़ा विशाल देश है, अनेक धर्म और संस्कृतियों के लोग निवास करते हैं। लौकिक पर्वों का क्रम टूटता नहीं है, निरंतर कुछ ना कुछ कुछ ना कुछ देश के अंदर चलता रहता है। हम इसके विरोधी नहीं हैं, हम इसको हीन नहीं मान रहे हैं। ठीक है, संसार दृष्टि से लौकिक पर्व भी मनाए जाते रहे हैं और मनाए जाते रहेंगे, लेकिन लौकिक पर्वों के अतिरिक्त और भी कुछ पर्व हैं जिनको हम कहते हैं अलौकिक पर्व। अलौकिक पर्व जो लोक से अलग अलौक की तरफ की प्रेरणा देते हैं, जिसमें धर्म और अध्यात्म की प्रेरणा है, जहां आत्मा की बात है, जहां शुद्धिकरण की बात है, जहां कषायों को काम कम करने की बात है, जहां कषायों को समाप्त करने की बात है, मानवीय गुणों के विकास की बात है, आध्यात्मिक गुणों के विकास की बात है। ऐसे पर्व जो हैं उन्हें हम अलौकिक पर्व या आध्यात्मिक पर्व कहते हैं।
लौकिक पर्व मना लें, बड़ी अच्छी बात है, लेकिन अलौकिक पर्व, आध्यात्मिक पर्व मनाने अति अनिवार्य हैं। यह हमें बार बार प्रेरणा देते हैं कि आघर लौट चलें, अपने अंतर्मुखी हो जाएं, हम कर्म निर्जरा के बारे में विचार चिंतन करें, हम अपने आत्मिक शुद्धि के बारे में विचार चिंतन करें, हम अंतर की सफाई, अंतर का शोधन करें। बाहर की सफाई एक सभ्यता के हिसाब से बहुत अच्छी है। लोग बाग घर बुहारते हैं, आंगन बुहारते हैं, स्वयं अपने शरीर की शुद्धि करते हैं, वस्त्रों की शुद्धि करते हैं, अनेक प्रकार के शोधन कार्य करते हैं, लेकिन ये शोधन कार्य हमारे को अपने अंतर का भी करना है। हमारे यहाँ जैसे जैसे पर्युषण पर्व आते हैं तो लोगों में आजकल सोशल मीडिया पर मैसेज फॉरवर्ड करने का एक प्रचलन सा चल गया, खिमत खामना खिमत खामना खिमत खामना, मिच्छामि दुक्कड़म मिच्छामि दुक्कड़म। चाहे अर्थ मालूम ना हो कि मिच्छामि दुक्कड़म तो कब कहना है और खिमत खामना कब कहना है, ये अंतर्भेद मालूम होना चाहिए। मिच्छामि दुक्कड़म शब्द का अधिकांश प्रयोग प्रतिक्रमण के पाठों में आता है कि जो मेरे द्वारा भूल चूक प्रमाद में कोई पाप दोष लगा है तो मैं निजी तौर पर उसके लिए मिच्छामि दुक्कड़म देता हूँ, उसको मिथ्या और दुष्कृत करता हूँ कि दोबारा से उनको मैं रिपीट नहीं करूँगा, दोबारा से उनको नहीं दोहराऊंगा। लेकिन प्राकृत के इन शब्दों का आम जनता को ना तो अर्थ मालूम होता है, ना मालूम करने का कष्ट करते हैं, क्योंकि पढ़ते नहीं हैं, स्वाध्याय नहीं करते हैं। सही प्रॉपर तरीका खिमत खामना का, क्षमा याचना का है कि हम जो है खिमत खामना शब्द का प्रयोग करें कि भाई हम आपसे क्षमा याचना मांगते हैं, खिमत खामना करते हैं। अब हिंदी में क्षमा याचना कहते हैं, प्राकृत में खिमत खामना कह रहे हैं। तो हमें ये देखना चाहिए कि मिच्छामि दुक्कड़म का प्रयोग कहाँ करें और खिमत खामना का प्रयोग कहाँ करें। ये बात मेरे दिमाग में दो तीन साल से खटक रही थी। प्रचलन घालमेल बढ़ता जा रहा है, लेकिन कल परसों किसी सज्जन ने इस प्रकार के अंतर्भेद को स्पष्ट करते हुए लोगों के लिए लार्ज स्केल पर इसको वितरित किया, बांटा, इधर उधर भेजा, तो इससे लोगों में स्पष्टता आएगी, अच्छी बात है। तो इस प्रकार हम जो है चिंतन करें कि भी हमारे अंतर की सफाई हो, अंतर का शोधन हो, कि मेरे कसाय कम हो रहे हैं या नहीं हो रहे हैं, मेरे क्रोध मान माया लोभ कम हुए या नहीं हुए, राग और द्वेष में कुछ गिरावट आई या नहीं आई, इस प्रकार का विचार चिंतन जरूर करना चाहिए। हमारे यहाँ आगमों में, शास्त्रों में सब जगह वर्णन आता है। बार बार हम कहते हैं कि भाई इस आत्मा पर कर्मों का आवरण चढ़ा हुआ है, चारों तरफ आत्मा पर कर्मों का आवरण चढ़ा हुआ है और इस कर्मों के आवरण को हटाना है। आत्मा के इन पर्दों को, बंधनों को हटा करके आत्मा को जो निर्मल स्वरूप है उसको प्राप्त करना है। तो उसको समाप्त करने के लिए, निर्मल करने के लिए इन आगमों के अंदर बार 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 इस प्रकार की प्रेरणा जो है प्रदान की गई है। हमें इस चीज को भली प्रकार से समझने का उपक्रम, प्रयास, पुरुषार्थ जो है जरूर करना चाहिए। इन पर्युषण के आठ दिनों को अष्टाह्निका पर्व के रूप में भी मानते हैं। अष्टाह्निका पर्व शब्द जो है ज़्यादातर दिगंबर परंपरा के अनुयायियों में ये शब्द पेटेंट है, बंधा हुआ है कि आठ दिन के पर्व आ गए हैं और चार चार महीने के अंतर से ये अष्टाह्निका पर्व आज भी दिगंबर परंपरा में मनाया जाता है। हमारे यहाँ तो ये करते हैं कि भाई पर्युषण मना लो, उसके बाद होली चातुर्मासी आ गई फिर पर्युषण मना लो, लेकिन ये अष्टाह्निका पर्व जो है वर्ष में तीन बार मनाने की प्रथा वहाँ पर प्रचलन में है। लेकिन इन पर्युषणों को, अष्टाह्निका पर्व को मनाने का तरीका क्या है कि खाली हमने प्रवचन सुन लिया, अंत के दशांग सूत्र सुन लिया, क्या एक ही कर्तव्य नहीं, और भी बहुत सारे कर्म हैं, कर्तव्य हैं, जिन क्रियाओं और आचरणों को करके इन पर्व की हम और अधिक सार्थकता और अधिक इसका लाभ हम प्राप्त कर सकते हैं। ठीक है, पर्युषण पर्वों में एक परंपरा के अनुसार प्रतिवर्ष अंतकृत दशांग सूत्र सुनने की परिपाटी है। ऐसा इतिहासकार कहते हैं कि पुराने समय में कल्प सूत्र के सुनने सुनाने की परंपरा रही कि भाई कल्प सूत्र जो है वो सुनना सुनाना चाहिए। और कल्प सूत्र में आमतौर पर उसके तीन विभाग हैं। प्रथम विभाग में चौबीस तीर्थंकरों का जीवन परिचय है। कुछ तीर्थंकरों का जीवन परिचय थोड़ा विस्तार में है, खास करके भगवान महावीर का है, पार्श्वनाथ भगवान आदि आदि का। बाकियों का सामान्य हल्के से टच देकर के जो है परिचय दिया है।
लेकिन परंपरा ये रही कि चौबीस तीर्थंकरों का इसमें जीवन वृत्तांत है, ये मंगलकारी है, इसको सुनना सुनाना चाहिए। ये प्रथा चल रही थी और चलती रही। उसका दूसरा विभाग है समाचारी, कि साधु जीवन में साधु जीवन की समाचारी क्या है। समाचारी यानी उनका आचार विचार नियम कैसे हैं, उनके जीवनचर्या का टाइम टेबल क्या है, क्या क्या उनके लिए करना अनिवार्य है, क्या नहीं करना चाहिए आदि, ये समाचारी का उसमें वर्णन आता है। और ऐसा कहते हैं कि रात्रि काल में सारे साधु बैठ जाते थे और सामूहिक रूप से उस समाचारी का वाचन करते थे कि भी हम सब साधु बार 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 समाचारी का वाचन करें। क्यों करें? कि अपने नियम उपनियमों को जब हम बार बार पढ़ते हैं तो पढ़ने से हमें बार बार ये बोध होता है कि भाई ये मेरे नियम हैं, भूल चूक ना हो जाए, प्रमाद ना करूं, और इन नियमों का मुझे भरपूर रूप से जागृति के साथ ईमानदारी पूर्वक तरीके से इनका पालन करना है। तो ये कल्प सूत्र का दूसरा हिस्सा है। तीसरा हिस्सा है स्थविरावली। स्थविरावली का मतलब है कि भगवान महावीर के मोक्ष गमन, निर्वाण गमन के बाद और बहुत अधिक लंबे समय तक के पीरियड में जो आचार्यों की, स्थिरों की पट्टावली है, उसका वाचन करना। उसका वाचन क्यों करते हैं? ताकि हमें क्रम मिले, एक पूरी श्रृंखला मिले कि भगवान महावीर के बाद हमारी परंपरा में कौन कौन महान आचार्य हुए हैं, कितनी शाखाओं की उपशाखाएं प्रशाखाएं निकली हैं, इनका बोध हमारे को हो। ये ध्यान रखना, जो जागरूक समाज होती है, जो जागरूक देश होता है, वो अपने इतिहास को संजो करके रखता है, इतिहास को बचाने की हर संभव कोशिश करता है। तो इतिहास बचाने का काम सबका कर्तव्य है कि हम अपने इतिहास को बनाएं, बचाएं और उसको सही व्यवस्थित तरीके से समझने का प्रयास करें। मैं देखता हूं कि हमारे यहाँ की जो धार्मिक श्रद्धालु जनता है वो केवल उन चीज़ों को जानना पसंद करता है जो थोड़े ज़रूरी से लगते हैं, बाकी इतिहास की जानकारी वाले लोग थोड़े हैं। लेकिन फिर भी जो थोड़े हैं जो हैं, उन्होंने बड़ा मोटा, बड़ा सुंदर, बड़ा अच्छा व्यवस्थित काम किया है। ये पट्टावली स्थविरावली तो बार बार प्रतिवर्ष हमारा ध्यान आकर्षित करती ही है और इसी के आधार पर आगे बहुत सारे इतिहासकारों ने बहुत सारा अनुसंधान करके चीज़ों को व्यवस्थित बनाने का कार्य किया है।
हमारी इस वर्तमान या गत शताब्दी के अंतर्गत आचार्यों में कुछ ऐसे आचार्य हुए हैं जिन्होंने इतिहास पर सुंदर काम किया है। हमारे मंदिर मार्गी समाज में भी कुछ अच्छे इतिहासविद आचार्य हुए हैं और हमारे स्थानकवासी समाज में आचार्य श्री हस्तीमल जी महाराज ने jain धर्म का मौलिक इतिहास चार भाग, जो लगभग दो से ढाई हजार पृष्ठों के बीच में है, चार भागों में है, बहुत सुंदर, व्यवस्थित, अच्छा और अनेकांत दृष्टि को अपनाते हुए उन्होंने इस इतिहास का की रचना करी है और पाठक वर्ग उससे लगातार आज भी लाभ की प्राप्ति करता है। तो इस प्रकार स्थिरावली यानी इतिहास, और ऐसे ही एक इतिहास पर बड़े सुंदर रीति से काम किया था दिगंबर आचार्यों में आचार्य श्री देशभूषण जी महाराज ने, और ऐसे इतिहास की अच्छी जानकारी रखने वाले थे आचार्य श्री विद्यानंद जी महाराज। तो ऐसे जो अनेक आचार्य और गृहस्थी विद्वान हुए हैं जो लगातार इस प्रकार के काम करते हैं। हमारे स्थानकवासी समाज के एक नौजवान नवयुवक हैं जिन्होंने देखते देखते अपनी स्वयं की पहचान भी बनाई, बड़ा काम किया है। वह है डॉक्टर अमित राय जैन। अमित राय जैन जो यूपी में बड़ौत शहर के अंदर रहते हैं, जहां मुझे भी चातुर्मास करने का अवसर प्राप्त हुआ और उसका बालकाल, बालकाल के बाद यौवन काल, ये सब हमने देखा है और उससे भी इतिहास के बारे में बड़ी रुचि है और बड़ी तादाद के अंदर प्राचीन हस्तलिखित ग्रंथों का संग्रह उसके पास है। और उसने कोशिश करी कि हिंदुस्तान में किसी भी परंपरा के आचार्य के पास यदि स्थानकवासी परंपरा से संबंधित हस्तलिखित ग्रंथ हैं तो उसे मैं कैसे भी करके प्राप्त करूं। और बहुत सारे गृहस्थी लोगों के पास मिले तो उनको पैसे दे करके भी खरीदा, लेकिन स्थानकवासी समाज का प्राचीन इतिहास, हस्तलिखित ग्रंथों का इतिहास कम से कम एक जगह एक सेंटर पर तो उपलब्ध हो। तो ऐसा पुरुषार्थ करने वाले भी लोग हैं। हमारे रविंद्र कुमार जी जैन मालेर कोटला, वो भी इतिहास में बड़ी रुचि रखते हैं। ऐसी एक पता नहीं फ्रांस या जर्मन के विद्वान हैं, नाम मेरा दिमाग से उतर रहा है, वो भी स्थानकवासी समाज के इतिहास पर बड़ा काम कर रहे हैं। कहने का अभिप्राय ये है कि हर समाज, हर संघ को और हर परंपरा को अपने इतिहास को संजोना चाहिए।
इतिहास को बचाने का काम करना चाहिए। तो कल्प सूत्र जो है एक ऐतिहासिक ग्रंथ है जिसमें तीर्थंकरों का, समाचारी का और स्थिरावली का हमें वर्णन प्राप्त होता है। फिर ऐसा भी कहा जाता है कि कल्प सूत्र की वाचना में तीर्थंकरों के कल्याणकों पर उनके सपन आदि को लेकर के फिर थोड़ा सा कुछ ऐसा बाह्य प्रदर्शन बढ़ने लगा कि जिसमें लौकिकता ज़्यादा समावेशित होने लगी, केवल बाह्य उल्लास ज़्यादा समावेशित होने लगा। तो ऐसा कहते हैं कि कुछ पूर्व आचार्यों ने ऐसा चिंतन किया कि पर्युषण पर्वों में हम कोई ऐसे ग्रंथ का वाचन करें जो आत्मा की बात करे, मोक्ष की निर्वाण की बात करे, कर्म निर्जरा की बात करे, मुक्ति की बात करे, साधना संयम की बात करे। तो पूर्व आचार्यों ने चिंतन करके श्री अंतकृत दशांग सूत्र का निर्धारण करा कि अंतकृत दशांग सूत्र की वाचना, इसका पढ़ना हमें अध्यात्म की ओर लेके जाता है, हमें सुंदर पावन प्रेरणाएं प्रदान करता है कि किस प्रकार एक एक पात्र इसका जो एक एक साधक हैं उनके जीवन में क्या विशेषता थी, क्या खूबी थी, ये प्रेरणा हमें इसके द्वारा प्राप्त होती है। तो पर्युषण पर्वों के मनाने में प्रथम हमारा कर्तव्य कार्य है आगम वांचन, स्वाध्याय, शास्त्र पढ़ना, खास तौर पर अंतकृत दशांग सूत्र को पढ़ना या सुनना ये अनिवार्य है। इसके पश्चात इन दिनों में पोषद व्रत की साधना करने का भी बड़ा महत्व है। यूं तो पोषद बारह मास कभी भी करें तब तो तप है, लेकिन पर्युषणों के दिनों में पोषद परम औषध, बड़ी दवाई, बड़ी औषधि, पोषद जो आत्मा का उपचार करे, आत्मा की ओर लेकर के चले। पोषद करने वाले साधकों के लिए प्राचीन काल में खूब ऐसा वर्णन पढ़ने में आता है कि भगवान महावीर के प्रमुख श्रावकों के घर पर पोषदशाला होती थी। पोषदशाला घर में ही कोई ऐसा कमरा, एक ऐसा स्थान जहां केवल धर्म ध्यान करने की जगह हो, घर गृहस्थ का हो हल्ला नहीं, कोई चमक दमक नहीं, बड़ा सादगीपूर्ण स्थान जहां चौबीस घंटे के लिए या रात्रि भर के लिए साधक साधना करे, ध्यान करे, मनन करे, चिंतन करे, प्रतिक्रमण करे, आलोचना करे, तो ऐसा स्थान पोषदशाला। तो पोषदशाला का स्थान थोड़ा सा शांत, अच्छा, आध्यात्मिक, धार्मिक हुआ करता था।
समय बदला, पोषधशालाएं धीरे धीरे समाप्त हो गई और अब जो है Jain स्थानक बनने लगे, उपाश्रय बनने लगे, साधना करने के लिए बड़े बड़े भव्य भवन बनने लगे। आज भी घर पर कोई व्यक्ति साधना करे और एक स्थानक में आके साधना करे, दोनों दृश्यों में बड़ा भारी भावात्मक परिवर्तन देखने में आता है। घर है तो स्वाभाविक बात है किचन की खटर पटर भी कानों में आएगी, बच्चों का रोना हंसना खेलना भी कानों में आएगा, टीवी आदि मोबाइल आदि की डिस्टरबेंस वो भी आपको तंग करेगी। लेकिन एकांत शांत उपाश्रय में स्थानक में आकर के धर्म आराधना करना चित्त की एकाग्रता में सहयोगी बनता है। आपका बहुत लोगों से कनेक्शन कट हो गया, सूचना संपर्क का माध्यम खत्म हो गया, कुछ अच्छी किताबें आपके पास हैं, आप स्वाध्याय करते हैं, पोषद में पढ़ते हैं, तो आपको आध्यात्मिक जागृति पैदा होती है। तो पोषद को जो परम औषध कहा है वो अपने आप में सही है। पोषद के लिए एक जगह पढ़ने में आया कि पोषद यानी बड़ी सामायिक, छोटी सामायिक अड़तालीस मिनट की आप करते हैं, दो घड़ी की करते हैं, एक मुहूर्त की करते हैं, लेकिन बड़ी सामायिक क्यों कहा कि अठ पहरी पोषद करने वाला जब तक उपाश्रय में स्थानक में है वो सामायिक में ही है। पोषद अपने आप में करना वो सामायिक की साधना उसमें समावेशित हो जाती है। तो इसलिए उसको कहा गया कि भाई ये बड़ी सामायिक है, या आपने छोटे रूप में चौबीस घंटे के लिए साधु जीवन जैसा स्वीकार कर लिया। पोषद में कच्चा पानी आपको नहीं छूना, अग्नि आपको नहीं जलानी, साग सब्जी फल फ्रूट आपको नहीं काटना, महिला का या महिला पुरुष का संगठा आपको नहीं करना, रुई का गद्दा या तकिया पोषद में आपको नहीं लेना, और सांसारिक चर्चा वार्ता आपको नहीं करनी। तो चौबीस घंटे के लिए साधुओं जैसी चर्या को पोषद के अंदर स्वीकार किया जाता है और इसका अभ्यास बना रहे। इसके लिए हमारे आचार्यों ने कहा कि अष्टमी, चतुर्दशी, पूर्णमासी, अमावस्या आदि इन पर्व तिथियों में समय समय पर पोषद की आराधना करते रहें। अब कुछ स्थानकों में कुछ संतों की खास उसमें प्रेरणा रहती है कि भाई और कुछ ना भी करो तो कम से कम पक्षी वाले दिन आकर के स्थानक में बीस तीस पचास लोग पोषद तो करें। तो पोषद करने कराने की परिपाटी बहुतायत देखी जाती है। और हमारे यहाँ संवत्सरी वाले दिन Jain स्थानक छोटे पड़ जाते हैं, लार्ज स्केल पर लोग पोषद करने के लिए साल भर वेट करते हैं। छोटे छोटे बच्चे सात साल का है जी, आठ साल का है जी, नौ साल का है जी, इसने कर लिया, उसने कर लिया। बड़ा एक उत्साह, एक उमंग का वातावरण बना रहता है और लोग पौषध व्रत की आराधना किया करते हैं। इन पर्युषण पर्वों में जहाँ पौषध का महत्व है, वहीं इन पर्युषण पर्वों में एक महत्व और है कि भाई आम सांसारिक व्यक्ति विचार करता है कि यूं तो मैं पूरी तरह से एक सांसारिक होने के नाते मैं पूर्ण रूपेण आरंभ समारंभ से तो बच नहीं सकता। काम धंधा, व्यापार, फैक्ट्री, घर गृहस्थी, बहुत सारे आरंभ समारंभ के काम मेरे द्वारा होते हैं, लेकिन कम से कम इन आठ दिनों में मैं किसी प्रकार के भी आरंभ समारंभ में सहयोगी नहीं बनूंगा, करूंगा नहीं, करवाऊंगा नहीं, करने वाले की अनुमोदना करूंगा नहीं। बचने की कोशिश करते हैं कि आरंभ समारंभ से मेरा जीवन बचे। बहुत तरह के लोग इन आठ दिनों में पचखान कर लेते हैं कि मैं कम से कम ज़्यादा नहीं होता, मैं गृहस्थी हूँ तो कम से कम इन आठ दिनों में तो मैं इन चीज़ों से बच जाऊं। बहुत सारे कच्ची पक्की हरी का त्याग इसी पर्पस से करते हैं। और भी काम धंधे व्यापार संबंधी आरंभ समारंभ से बचने का काम करते हैं। ऐसा आज भी है कि राजस्थान में जो पाली नाम का शहर है मारवाड़ में, तो पाली शहर में जितने कारखाने हैं, हलवाइयों की दुकानें हैं, आठ दिन के लिए टोटल बंद हो जाती हैं, क्योंकि वहाँ का जो गुलाब का हलवा है दूर दूर तक जाता है, खूब भट्टियाँ चलती हैं, लेकिन आठ दिन सब प्रकार के व्यापार को बंद करके धर्म आराधना में अपने आप को लगा लेते हैं। और ऐसा कहते हैं कि jain तो jain, अजैन लोग भी इसमें सहयोगी बनते हैं। तो इस प्रकार आरंभ समारंभ से बचना। और वहाँ पर डाइंग मिल बहुत है, कपड़ा रंगने का काम, डाइंग मिल। तो डाइंग मिल में क्या होगा, पानी की जरूरत है और केमिकल की जरूरत है। पानी में जीव है, केमिकल उसको मारेगा, तो पानी के जीवों का घात ना हो तो डाइंग मिल भी आठ दिन के लिए बंद हो जाते हैं कि कोई कपड़ा नहीं रंगा जाएगा, कोई पानी इधर उधर नहीं डाला जाएगा, केवल जिनको धर्म ध्यान करना धर्म ध्यान में लगो। आठ दिन ये सभी प्रकार की जो है हिंसा आरंभ समारंभ बंद रहेगा। ये एक प्रेरणा है, एक द्योतक है। कोई कुतर्क करना चाहे तो इन बातों पे कर सकता है, कुतर्क करने वालों को कोई रोक भी नहीं सकता, लेकिन एक प्रेरणा है, संदेश है, शिक्षा है कि ये पर्व हमारे को आरंभ समारंभ से बचने की प्रेरणा देते हैं कि हमें अपने दैनिक जीवन में, रूटीन में भी व्यर्थ की हिंसा, फालतू की हिंसा से अपने आप को बचा करके चलने का अभ्यास प्रयास करना चाहिए। इन पर्वों की आराधना का एक रूप और है, वो है तप आराधना।
कि यथाशक्ति जितना बन पाए मैं तप करूं। तप बारह प्रकार के बतलाए गए हैं, इनमें जितने जो भी जैसे भी संभव है वो करें। और अनशन, आराधना, उपवास, तप, बेला तेला आदि करना, ये सब तप की श्रेणी में है, आप सब अच्छी प्रकार से जानते हैं। तो हमें यथासंभव तप की आराधना करनी चाहिए। हर व्यक्ति का शरीर अलग अलग प्रकार का होता है। किसी के शरीर में पित्त ज़्यादा है, किसी के कफ ज़्यादा है, किसी के वायु ज़्यादा है। कई बहुत अच्छे स्वास्थ्य वाले होते हैं, कईयों का स्वास्थ्य तो कम होता है, मनोबल बहुत अच्छा होता है। मेडिकल साइंस कहती है कि भाई शुगर वाले को तपस्या नहीं करनी। ये बात अपने आप में सही भी है, लेकिन आपको आश्चर्य होगा ऐसे ऐसे लोग भी देखे जाते हैं। मैं ये सबको ये नहीं कह रहा कि आप जिद करें, डॉक्टरों को अवॉइड करें, लेकिन बात बतला रहा हूँ कि will power ऐसी ऐसी लोगों की देखने में आई है, शुगर होने के बावजूद बेले तेले चोले पचोले तक कर जाते हैं। इसी कोरोना काल में डॉक्टर कहते खाली पेट नहीं रहना, गर्म चीज़ें खाते रहो, और चारों तरफ सुनने में आता कि अभी भी लोगों ने तपस्याएं करी हैं, बिल्कुल ठीक है, अच्छे हैं। आध्यात्मिक बल, will power के द्वारा बहुत कुछ संभव हो जाता है, लेकिन हम कई बार अड़ियल रुख भी ना अपनाएं। कभी कभी आपकी जिदबाजी में आपके जवान बच्चे आपके विरोधी हो जाते हैं, या धर्म विरोधी हो जाते हैं, या महाराज विरोधी हो जाते हैं, या तो उनके अल्प ज्ञान की वजह से वो ऐसा सोच बैठते हैं। अभी मैच्योरिटी उनके जीवन में आई नहीं, समझ बड़ी नहीं है, कई कारण होते हैं। तो आपको डोर बहुत ज़्यादा खींचनी भी नहीं और बहुत ज़्यादा ढील भी नहीं देनी, संतुलन बना करके चलना है। और यथाशक्ति आपको जो है तप आराधना का विशेष तौर पर ध्यान करना है। मान लो शरीर में कुछ असाता है तो बड़ी तपस्या नहीं हो तो छोटी कर लें, नवकारसी करें, पहर पोरसी करें, आप एकासना करें, बेआसना करें, आइम्बिल करें, उनोदरी करें, कुछ ना कुछ करें। तो तप की आराधना करने से जीवन में एक सुंदर वातावरण का निर्माण होता है। कर्मों की निर्जरा का एक साधन है। तो हम तप की आराधना करके अपने निर्मलीकरण को बढ़ाने का हर संभव जो है प्रयास करें, और जितना बन पाए उतनी तप की आराधना हमें करनी चाहिए। और मैं देखता हूँ कि तप का संबंध किसी खास वर्ग विशेष से नहीं है।
कि पिछड़े गरीब या किसानी लोग, गांव के लोग वही तप करते हैं। ऐसे ऐसे लोग देखे हैं, बहुत अच्छे हाईली पढ़े लिखे लोग हैं, अच्छे खूब संपन्न पैसे वाले परिवारों के लोग हैं, सब तप करते हैं। तो तप करने से कर्मों की निर्जरा होती है। और तप में एक बात और कहूँगा, तप करने में भौतिक कामना, सांसारिक कामना को ना पालें। बस ये विचार करें कि मेरी मेरे द्वारा जो छोटा मोटा जैसा भी तप किया गया है, बस मेरे कर्मों की निर्जरा हो और कोई कामना मेरी नहीं है, ये भावना लेके तप करें। और पर्युषण पर्वों की आराधना का एक प्रकार और है, वो है अभयदान। अभयदान, जीवों की हिंसा ना हो, जीवों का मरण ना हो, हमारे किसी भी कारण से जीवों की मृत्यु ना हो, और या हमारा कारण ना भी हो, लेकिन हमारी कोशिश के द्वारा जीवों को अभयदान मिले। अभी कुछ ही दिन पहले बकरा ईद का प्रसंग आया और हर साल आता है। बकरा ईद मनाते एक वर्ग विशेष के लोग हैं, लेकिन हमारे jain लोगों की संवेदनाएं उन दिनों में बड़ी संवेदनशील हो जाती है, बड़े मन में कंपन भाव पैदा होता है, हाय हाय इतने जीव मारे जाएंगे। हमारे लोग तो ऐसा सोच करके अपना पुण्य का अर्जन कह लो, कर्मों की निर्जरा कह लो करते हैं। और मैंने देखा इस साल भी सैकड़ों लोगों ने प्रत्येक बकरे पर ग्यारह ग्यारह हजार रुपये देके बकरे छुड़वाए, बकरा शाला में छोड़ा, उन्हें अभय दान दिया। और जो गाय बछड़े कटने के लिए जाते हैं उनको पैसे दे के खरीद के गौशालाओं में भेजते हैं। तो जो लोग ऐसा प्रयास करते हैं वो अपने लेवल पर महान कर्मों की निर्जरा करते हैं, पुण्य का अर्जन करते हैं, और वह अपने लेवल पर तो अपना अच्छा काम कर जाते हैं। बाकी कौन मारता है, क्यों मारता है, क्या करता है, हम वहाँ तक पहुँचेंगे तो उलझ के रह जाएंगे। लेकिन हमारी कोशिश रहनी चाहिए, हमारी प्रेरणा, हमारा विचार रहना चाहिए, हम लोगों को प्रेरणा दें अभय दान की, कि हम अपने लेवल पर अपने प्रयासों के द्वारा, कोशिश के द्वारा अभय दान के जितने काम कर सकते हैं उतने काम करें। प्रतिवर्ष जैसे जैसे पर्युषण पर्व आते हैं, हमारे बहुत सारे सामाजिक कार्यकर्ता जो धार्मिक भी हैं और सामाजिक कार्यकर्ता भी हैं, वो हाई कोर्ट, सुप्रीम कोर्ट के निर्णयों की कॉपियां लेते हैं, सबको पोस्ट करते हैं कि देखो भाई, पर्युषण के आठ दस दिनों के लिए कोर्ट ने भी कहा है कत्ल खाने बंद रहें, मांस की दुकानें बंद रहें, पशु नहीं कटेंगे।
जजों का फैसला अच्छा है, आपकी भावना अच्छी है, लेकिन इस भ्रष्ट तंत्र के अंदर क्या वो इम्प्लीमेंटेशन होता है? हमें इस बात को लेके निराश नहीं होना, इम्प्लीमेंटेशन कितना होता है। हमें एक ही काम करना है कि मैंने क्या एफर्ट्स किए, मैंने क्या कोशिश करी, क्या मैंने अपने क्षेत्र के निगम पार्षद नगर सेवक को वो कॉपी दी, क्या स्लॉटर हाउस को बंद करवाने के लिए हमने डी एम कलेक्टर से बात करी, क्या हमने एम एल ए से बात करी। वैसे तो हम डींग मारते हैं कि हमारी बड़ी अप्रोच है, उसको तो चुनाव ही मैंने लड़वाया था, मैं ही चुनाव का फाइनेंसर हूँ, लेकिन ऐसे कामों में आप चुप रह जाते हैं, आप कोशिश नहीं करते हैं। तो हमें प्रयास करना चाहिए कि अभय दान के लिए हम काम करें। दुनिया के त्यौहार आते हैं, दुनिया भर की पुलिस फोर्स लगानी पड़ती है कि हे भगवान ये त्यौहार शांति से निकल जाए, दंगा फसाद ना हो। बताओ पर्युषण के मनाने में कोई दो पुलिस वाले भी लगाने पड़ते हों, बड़े अमन चैन शांति से गुजर जाते हैं। ऐसे आध्यात्मिक पर्वों की चर्चा पूरे जगत के सामने आनी चाहिए, दुनिया वालों के सामने आनी चाहिए कि कितनी सुंदर प्रेरणा इन पर्वों के अंदर समाहित है। और एक बात और मैं कहूँगा कि जहां हम इन पर्वों के मनाने के लिए अनेक प्रकार का धार्मिक पुरुषार्थ करते हैं, कोशिश करते हैं, हम छोटी क्रिया करें, बड़ी क्रिया करें, कम करें, ज़्यादा करें, जितना भी करें भावना से करें, भावपूर्ण तरीके से करें। यदि भावना हमारी उन चीज़ों से नहीं जुड़ती है और एक रीत निभाते हैं तो फिर उसमें इतना आनंद नहीं होता। लेकिन फिर भी मैं कहूँगा, मेरे अपनी ऐसी फीलिंग है, मान्यता है, जब तक आपके भाव नहीं होंगे आप एक उपवास भी नहीं करेंगे, आपके भाव नहीं होंगे आप प्रतिक्रमण नहीं करेंगे। तो भाव तो होने चाहिए, और कदाचित कुछ प्रतिशत लोगों में भाव नहीं है, किसी प्रेशर में कर रहे हैं, तो उनको कोशिश करना चाहिए कि नहीं, हम भी पूरे भावों के साथ, उत्कृष्ट भावों के साथ इन पर्वों की आराधना करने का हम काम करें। एक दृष्टांत है, और वो कल्पित है, सच है क्या कहा नहीं जा सकता, कि अमेरिका की बात है कि एक व्यक्ति अपनी गाड़ी लेकर के अपने ऑफिस की ओर चल दिया।
ऑफिस की ओर वो चल दिया। गाड़ी पार्किंग में खड़ी करता है और एक आध व्यक्ति जो उसके साथ में था तो आगे बढ़ता है तो लिफ्ट की तरफ जाता है। तो लिफ्ट की तरफ जब जाता है तो मालूम पड़ा कि भाई बिजली नहीं है, लिफ्ट बंद है, आपको सीढ़ी से ही जाना पड़ेगा। तो उन दोनों तीनों व्यक्तियों ने विचार कर, चलो कोई बात नहीं, बात करते करते सांस लेते लेते धीरे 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 ऊपर चले जाएंगे। बिल्डिंग छोटी नहीं थी, चालीस मंजिल ऊंची थी और ऑफिस भी चालीसवीं मंजिल पर था। अब धीरे धीरे चालीसवीं मंजिल तक जा रहे हैं और चालीसवीं मंजिल पर पहुंच जाते हैं। जब चालीसवीं मंजिल पर पहुंचे, ऑफिस का लॉक खोलना था, ताला खोलना था, तो जेब में हाथ डाला कि चाबी, जैसी जेब में हाथ डाला चाबी थी नहीं। दिमाग में अरे चाबी तो मैं गाड़ी में ही सीट के ऊपर भूल करके आ गया हूँ। अब चालीसवीं मंजिल तक चढ़ने की मशक्कत, मेहनत, पुरुषार्थ तो कर लिया, अब चाबी भूल के आ गए, क्या फिर चालीस मंजिल उतरें, फिर चालीस मंजिल चढ़ें, फिर ऑफिस को खोलें। कभी कभी आप लोग धार्मिक साधना करने में चालीस मंजिल तक चढ़ने का पुरुषार्थ तो कर लेते हैं, लेकिन भाव रूपी चाबी को भूल जाते हैं। भाव रूपी चाबी यदि आप भूल जाते हैं, भावों को उस क्रिया के साथ नहीं जोड़ पाते हैं, तो आपका पुरुषार्थ जो है वो आधा अधूरा रह जाता है। आवश्यकता है कि हम अपने जीवन के अंदर अपनी हर धार्मिक क्रिया के साथ भावों को जोड़ें, निर्मलता को जोड़ें, उत्कृष्ट भावना के साथ हम धर्म आराधना करने का कार्य करें। और ये पर्व हमें प्रेरणा देते हैं कि हम देह में रहते हुए भी देहातीत बन जाएं, क्योंकि अब आगे आगे अंतकृत दशांग सूत्र में जिन साधकों का, उनकी साधना का, उनके तप का, उनकी घटनाओं का प्रसंग आप सुनेंगे तो साधना का निचोड़ यही है, देह से देहातीत हो जाना, देह के बंधन से, आसक्ति से मुक्त हो जाना, जिसे हम कहेंगे भेद विज्ञान को प्राप्त हो जाना।
कि नश्वर देह अलग है, शाश्वत आत्मा अलग है। इसी को कहते हैं स्वयं पर का बोध, कि स्वयं क्या है, पर क्या है। आत्मा स्वयं है, इसके अतिरिक्त सारे संसार के पदार्थ पुद्गल वो सब पर की श्रेणी में आते हैं। तो हम हमेशा इस बात का विचार चिंतन करें और चिंतन करें कि देह विनाशी तू अविनाशी, देह विनाशी तू अविनाशी। देह विनाश को प्राप्त हो जाएगी, लेकिन तू यानी आत्मा तू अविनाशी है। तू जलती नहीं, तू गलती नहीं, तू मरती नहीं, तू सड़ती नहीं, तू अजर अमर है। तो हम ऐसी साधना की पावन प्रेरणाएं इन पर्वों से प्राप्त करें, मूढ़ दशा का त्याग करें, आत्म दशा को प्राप्त करने का भगीरथ प्रयास हमारे को इन पर्वों के दिनों में अवश्यमेव करना चाहिए। जो लोग इस प्रकार का पुरुषार्थ करते हैं वे परम आनंद और मंगलता की प्राप्ति अपने जीवन के अंदर किया करते हैं।